Hey everyone, welcome to Unstoppable. I hope कि आप सभी सही होंगे। गाइस, पिछले लगातार हम कई दिनों से UGC NET एग्जामिनेशन के ऊपर चर्चा कर रहे थे और बहुत सारे अपडेट्स के ऊपर बातचीत कर रहे थे। फाइनली आयोग ने कुछ इस पे बयानबाजी किया है और हम आज जानेंगे कि क्या सच में आपका EXAM DATE बदलने वाला है या फिर वही रहने वाला है, कोई राहत आपको नहीं मिलने वाला है। एप्लीकेशन फॉर्म जो जिन्होंने फिल नहीं किया है, क्या उन्हें फिल करने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसके ऊपर हम बातचीत करने वाले हैं। तो बहुत सारे अपडेट्स हैं जिसके ऊपर बातचीत करेंगे। वीडियो को मैं शुरू करूं उससे पहले आप सभी को मैं एक बात बता दूं कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस, क्योंकि आप सभी के लिए आने वाला है एक बहुत ही धमाकेदार पैकेज जिसकी शुरुआत हो रही है कल से, यानी कि इक्कीस, कल, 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 कल मीन्स इक्कीस जैन से, इक्कीस जैन से शुरुआत हो रही है गाइस। इस बात को याद रखना, इक्कीस जैन से शुरू हो रही, हो रही है एक बिगेस्ट धमाका और उसके ऊपर हम लोग बातचीत करने वाले हैं इस वीडियो के अंत में। सबसे पहले बातचीत करते हैं इस अपडेट के ऊपर, आयोग ने क्या कहा है और क्या मानना है, ठीक है ना, और EXAM DATE में बदलाव होगा या नहीं होगा, इसके ऊपर बातचीत करेंगे, क्योंकि एक समस्या बनी हुई है कि क्या सर EXAM DATE बदलेगा, क्या एप्लीकेशन फॉर्म डेट में एक्सटेंशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसके ऊपर बातचीत हम करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले आप इस चैनल पे नए हैं, आप इस चैनल के पार्ट नहीं हैं, इस फैमिली नहीं है इसके अनस्टॉपेबल के, तो बन जाइए भाई, बहुत फायदे हैं इसको ज्वाइन करने से। ओके, अब आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आयोग ने कहा है कि साहब ऐसा है कि हमें एग्जाम कंडक्ट करवानी है जून 2022 वाली, सुनते रहना मेरी बातें, जून 2022 वाली एग्जाम ऑन द टाइम पे मुझे कंडक्ट करवानी है, इसलिए दिसंबर 2022 से, माफ कीजिएगा, जून 2023, फिर से आयोग ने कहा है कि गाइस मुझे एग्जाम कंडक्ट करवानी है जून 2023 वाले जो नोटिफिकेशन है उसका एग्जाम हमें टाइम पे कंडक्ट करवाना है, और यही वजह है कि हमें दिसंबर 2022 वाले के लिए हार्ड एक्शन लेना पड़ेगा और हमें इसी बीच में एग्जामिनेशन लेनी पड़ेगी। अगर हमने ये चीज छोड़ दिया, डेट में एक्सटेंशन किया, फॉर्म डेट में एक्सटेंशन किया, तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी आयोग को। इसीलिए आयोग ने आज क्लियरिटी दे दिया है कि अभी हमारे पास कोई गुंजाइश नहीं है, हम चाह के भी एप्लीकेशन फॉर्म डेट को इंक्रीज नहीं कर सकते हैं। ये हमारी समस्या है गाइज, ये हमारी समस्या है। और समस्या उन्होंने क्यों बताया, क्योंकि उन्होंने बताया कि देखो भैया, पेंडेमिक की वजह से 2020 और 21 का जो, जो काम चल रहा था, मर्जर का जो साइकिल चल रहा था, वो साइकिल ब्रेक हम करने वाले हैं मर्जर वाला। और जो प्रत्येक साल हम दो बार एग्जामिनेशन लेते थे जून और दिसंबर वाला, वही अब एग्जाम लेंगे, क्योंकि अगर हम इस पैटर्न को फॉलो नहीं किए तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। अब देखो दिसंबर वाला जो भी नोटिफिकेशन आएगा, अब मार्च में ही एग्जाम होने वाला है, फेब और मार्च में एग्जामिनेशन होगा। इस बात को आप अपने माइंड में बैठा लो, ठीक है ना। और जो एग्जामिनेशन जून में होने वाला है उसका नोटिफिकेशन आपको जो देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा गाइस कब, वो वो डेट आपको देखने को मिलेगा मई में, ठीक है ना। आपका अप्रैल और मई के बीच में नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और ये वाला जो रिजल्ट होगा वो अप्रैल के लास्ट तक देखने को मिलेगा। दैट्स वाई यही बहुत बड़ा रीजन निकल के आया है कि आपका EXAM DATE में अब परिवर्तन नहीं होने वाला है। इस बात को गांठ बांध लेना, क्योंकि मैंने लगातार पिछले कई वीडियो से बोला हुआ था कि चर्चा चल रही है, आयोग ऐसा सोच रही है कि वो एग्जामिनेशन डेट बढ़ाए, लेकिन जब तीन आयोग एक साथ बैठती है, तीन लोग एक साथ बैठते हैं, समझ लो जाम वाली बात नहीं कर रहा, जो तीन लोग बैठते हैं, जब एनटीए बैठती है, जब UGC NET बैठती है एंड देन एजुकेशन मिनिस्ट्री बैठती है, तो वहां पे बातचीत चला कि अगर आप EXAM DATE बढ़ा देंगे तो फिर से वही समस्या आ जाएगी, वही प्रॉब्लम आ जाएगा। इसलिए अभी तक का जो अपडेट है, देखो मैं फिर से अपने शब्दों पे जोर डाल रहा हूं, जो अभी तक का अपडेट है वो ये कहता है कि एग्जाम जो है आपका 21 फरवरी से लेकर के 10 मार्च के बीच में होगा और इस चीज के लिए आप तैयार हो जाओ। जो भी लोग तैयार नहीं थे वो लोग तैयार हो जाओ गाइज। अब इसमें कोई भी ज्यादा बदलाव आपको देखने को नहीं मिलने वाला है और ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। 21 फरवरी से लेकर के 10 मार्च के बीच में एग्जामिनेशन होगा और इसके सीधा जो रीजन ये है वो सीधा सीधा रीजन ये है कि यूजीसी को पकड़ना है ये वाला एग्जामिनेशन, ठीक है ना। जो EXAM DATE पहले से उन्होंने घोषित कर रखा है ते, तेरह से बाईस जून, ठीक है ना, तेरह से बाईस जून, और इसका नोटिफिकेशन आने वाला है अप्रैल मंथ में, ठीक है ना, क्योंकि मार्च का जो एग्जामिनेशन समाप्त हो जाएगा उसके पंद्रह से बीस दिन बाद आपका रिजल्ट आ जाने वाला है। देखो बहुत कम टाइम दिया गया है, बीस दिन में आपका रिजल्ट पब्लिश करेगी UGC NET, ठीक है ना, रिजल्ट देगी एंड देन जून 2023 वाला नोटिफिकेशन जारी करेगी और फिर ये ये आ जाएगा अप्रैल में, मई तक चलेगा और फिर जून में एग्जाम होगा, ठीक है। अब मैं समझाता हूं आपको टाइमलाइन, एक मिनट गाइस, टाइमलाइन मैं समझाता हूं, एक मिनट। अब देखो है क्या, अब सवाल यहाँ ये है कि अब यहाँ देखो जून में एग्जाम होगा, ठीक है, जुलाई में आपका जून में एग्जाम हो जाएगा, जुलाई में आपके लिए रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ठीक है, नवंबर में फिर से नोटिफिकेशन आ जाएगा और दिसंबर में एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। अब इस पैटर्न को पकड़ना है, इसलिए आयोग ने इस एग्जाम को समझ लो एक कुर्बानी के तौर पे दिया जा रहा है। ये कुर्बानी के तौर पे दिया जा रहा है। UGC NET 2022 वाला जो एग्जामिनेशन है उसको कुर्बानी के तौर पे ही दिया जा रहा है, क्योंकि इस साइकिल को पकड़ना है, इसलिए ये काम अभी करना पड़ेगा, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत सारे सवाल जो हैं वो अभी तक खत्म हो गए होंगे। अगर खत्म नहीं भी हुआ है तो फास्ट रिकैप करते हैं। नोटिफिकेशन डेट में यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म का जो टाइम है इसमें बदलाव होने की संभावना बहुत कम है। मैं फिर से कह रहा हूं कि बदलाव हो सकती है, आयोग ऐसा कर सकती है, 2 से 3 दिन बढ़ा सकती है, लेकिन इसकी संभावना जो है बहुत कम हो गई है, ऐसा स्रोत का भी कहना है एंड then UGC NET का तो कहना है ही। लेकिन एक बात ध्यान में रखना है कि 1 से 2 दिन बढ़ाया भी जा सकता है और ये बढ़ोतरी अगर होगा भी तो 23 से पहले होगा। अगर 23 तक अगर नहीं बढ़ाया जाता तो फिर एग्जामिनेशन जो एप्लीकेशन फॉर्म का टाइम है उसमें नहीं बढ़ाया जा सकता है। बस आपको अब इंतजार करना पड़ेगा और कुछ नहीं। और मैं ये भी बस यही कहूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि कोई भी अपडेट आए तो आपसे छूटे नहीं, ठीक है ना। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि आ, जो भी लोग कह रहे थे EXAM DATE में परिवर्तन का, तो मैंने पूरा साइकिल समझ समझा दिया है, वो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब लास्ट में मैं वीडियो के अंत में कुछ चंद शब्द आप लोगों के लिए कहना चाहता हूं, और वो ये है कि 21 जनवरी से अनस्टॉपेबल ने अपने क्लास शेड्यूल करने शुरू कर दिए हैं और कल पब्लिश नहीं हो पाया था और आज से पब्लिश हो जाएगा, वो आप देखना शुरू कर देना। और सारे क्लासेस लाइव आएंगी और ये इवनिंग में होगा। इवनिंग बैच एक बैच आएगा और 28 घंटे की क्लास होगी जिसमें पेपर 1 हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, कंप्लीट करने वाले हैं गाइस, कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें 30 से 35 क्वेश्चंस हम लोग टारगेट करके चलेंगे ताकि आपका 60 से 70 नंबर काफी आसानी से इजिली वे में क्रैक हो सके, समझ रहे हो ना। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अगर आप चाहते हैं कि ये कोर्सेज बहुत जल्दी लॉन्च हो जाए प्लेटफॉर्म पे, तो guys yes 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 type कर दो। जितना यस यस टाइप होगा, हो सकता है कि कल से ही आपके क्लासेस आने शुरू हो जाए, ठीक है ना। तो भर दो और जितना ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हो इस वीडियो को आप लोग शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, रिव्यू कीजिए, एंड अगर कोई कमी लगती है तो वो भी कमेंट बॉक्स में एकदम ऑनेस्टी के साथ लिखिए, क्योंकि मैं हर एक शब्द को काफी बारीकी से पढ़ता हूँ, ठीक है ना, सिवाय स्पैम मैसेजेस को छोड़ के, ठीक है। तो आइए अब इस वीडियो को एंड करते हैं। और हाँ, एक बात और, आज UGC NET एक पब्लिक नोटिस जारी करने वाली है, पब्लिक नोटिस आज जारी करने वाली है। अब देखना यह है कि इस पब्लिक नोटिस में क्या आता है, एग्जामिनेशन डेट बढ़ाती है या नहीं बढ़ाती है, क्या कहती है नहीं कहती है, सारे सवाल का जवाब हमको आज मिलने वाला है एक जो पब्लिक नोटिस आने वाला है उसमें। मिड नाइट तक देख लो, आ जानी चाहिए, अगर नहीं आती है तो कल मॉर्निंग तक तो आ ही जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। हमसे जुड़ने के 3 रास्ते हैं। इंस्टाग्राम पे इंस्टेंट जवाब के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और यूट्यूब चैनल यानी कि वाईटी जो चैनल है, यूट्यूब चैनल है, इस पे आप जरूर ही सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो ये सारे 3 रास्ते हैं जिससे आप मेरे से जुड़े रह सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मैं धर्मेंद्र कुमार चौरसिया आप, आप सभी से इजाजत लेता हूँ। Thank you so much.